गोवर्दन ब्लॉक संसादन केंदर पर उत्तर प्रदेश प्रात्मिक सिक्षक संग के बैनर तले शिक्षा मित्र अनुदेशक और आगनवाडी कारकर्तियों ने अपनी अपनी मागों के सापेक्ष में एक दिवसिय धर्ना प्रदर्सन किया धर्ना प्रदर्सन में संबोधित करते हुए प्रात्मिक सिक्षक संग के जिला संयोक मंतरी मुकेश कुंतल ने कहा कि सरकार अपनी हट दर्मता की वजए से पुरानी पेंसन को बहाल नहीं कर रही है जबकि इस भारत वर्ष में कई अन्य राज्यों में वहां की राज्य सरकार अपनी करमचारियों को पुरानी पेंसन का लाव दे चुकी है इस करम में उत्तरफ़्दे सरकारों को भी अविलम हट धरता चोड़ कर कर करमचारियों को पुरानी पेंसन का लाव दे देना चाहिए शिक्षा मित्र संग ब्लॉक अध्यक्त राजकुमार चौदरी ने बताते हुए कहा कि सरकार सिक्षा मित्रों के साथ मानवीता का बरताव करते हुए उन्हें ततकाल इस्थाई नियुक्ती प्रदान करे क्योंकि सिक्षा मित्रों ने अपने जीवन का आधिकान समय सरकार के आदेश में बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते बिता दिया आगनवाडी संकी ब्लॉक अध्यक्स वीता सिंग ने कहा कि सरकार की नई सिक्षा निती में प्री प्राइमरी सिक्षा को पूरी तरह से आगनवाडी के हवाले किया गया है तो सरकार को ये भी पहल करनी चाहिए कि आगनवाडीयों को इस्थाई नियुक्ती ब्रदान हो अनुदेशक और विसेश सिक्षकों की इस्थाई करण की बात भी मार्क दर्सक कुमरजी सोगरवाल ने रखते हुए ओनलाइन कार के नाम पर सिक्षकों की सोशन बंद करने की बात को जोड़दारी से रखा इस मोके पर सेक्षक और करमचारियों की सरहनिये उपस्तिती रही के साथ लेकर के किस उत्रिया मांगों के एजन्डा के मुख में हमने ये धर्ना प्रदर्शन आईजट किया है सरकार की हट धर्मता हमारी तमाम मांगों के लिए हैं हमारे लिए एक नया मुसीवत पैदा कर दिया है कि उत्तरप्रदेश सेवा सिख्या अधिगरण 2021 बिदेग पास कर दिया गया है अम तक हमारे लिए व्यवस्ता थी कि हम अपनी यानि कोई समस्या विवाग से नहीं होती थी तो हम पोड जाके कर दिए वह भी रोग दिया गया उसका अधियच एक सेवा निप्रत व्यक्ति को निप्त किया जाएगा जो जब एक वजो सर्वकार का नुमाइंदा हुआ दो बात है हमारी कहां सुनेगा तो हमारी सुषण के लिए फूरी व्यवस्ता थायर की जा रही है इसके साथ साथ हमारी सिख्या मित्र भाई है उनके मानदे बढ़ोतरी के लिए उनके स्थाई करण के लिए रगातार रमसंगर रहते हैं हमारी आंगरवाडी बहने हैं उनका कम से कम मानदे है जतना वो कार्षट्टी से जजाब से 15,000 रुपे मिनिमम होना चाहिए हमारे अंजे सख्भाई उनकि स्ताहिकरण के लिए और इस कुरोणा जैसे व्यानक महामारी के अंतरगत हमारे सिख्या विवाक के शमस्थ विध्याले परिवार कहा कुँगा में किसे सारे अंग्या आगनवाडियों सिख्यामुक्रों सबने तन्वन्द से सरकार की मिर्देश का पालन करती हुए जंगर्सकिया सरकार की सालगारों को अमली जम पहनाया उसके बावब सब्सक्राइब ना तो हमारे मिर्टक आश्रितों को लिपक वर्ग पे लोकरी देने के लिए तयार है ना सिख्यक पद्पे नोगरी देने के लिए तयार है हुई चतुर्ट स्रेडी पद्पे देने के तयार है हमारी मांगे हैं कि हमारे जत्मेवी पूरोनों हमारी के दोरान सिख्यक आमिरवारी सिख्यमित्रवाई अनुदेशक जो सहीद हुए है हम उनकी सहीद को नमन करते हु शरकार अगर आपकी मागों को नहीं मानते है या किसी परकार का व्यवधान उत्पन होता है तो आपका अगला कदम क्या हो? वो हमारा अगला कदम जैसे हमारे प्रदेश संग्ठन से जो निर्देश हमको जिलाई काई को प्राप्त होंगे उनका पूर्त अनुपालन किया जाएगा और उसको करती हो आगे की भूमका बनाई जाएगी